हेलो एवरीवन, गर्मी का सीज़न आ गया है और गर्मी में कुल्फ़ी किसे पसंद नहीं होती। तो आज हम बनाएंगे strawberry kulfi और इसे बनाने के लिए मैं ले रही हूँ आधा लीटर दूध। गैस ऑन कर देंगे और दूध को बॉईल होने देंगे। साथ ही इसमें डालेंगे चार बड़े चम्मच शक्कर और दूध को लगातार चलाते हुए बॉईल करेंगे। दूध को हमें तब तक उबालना है जब तक कि यह आधा ना हो जाए। और जब हम दूध को बॉईल करते हैं तो आप देख सकते हैं कढ़ाई की साइड्स पर ये जो मलाई लगी हुई है, इस मलाई को भी हमें कुतर कर दूध में मिक्स करना है, जिससे दूध में मलाई के लच्छे से बन जाएंगे। और जब हम इसकी कुल्फ़ी बनाते हैं तो इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। तो आप देख सकते हैं कि दूध उबलकर आधा हो गया है और मैंने जो पूरी मलाई है कढ़ाई के साइड्स की, वह भी मैंने दूध में मिक्स कर दी है। तो आप देख सकते हैं कि हमें इस तरह से दूध को बॉईल करना है और जब यह दूध आधा बॉईल हो जाए तब हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच कोकोनट पाउडर। यह मार्केट में भी मिल जाता है और आप चाहें तो जो गोल सूखा नारियल आता है उसको घर में भी क्रश करके डाल सकते हैं। और थोड़ा सा इलायची पाउडर आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं और दो मिनट तक और इसे बॉईल कर लेते हैं। दो मिनट बॉईल करने के बाद गैस को हम बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। और जब बॉईल किया हुआ दूध ठंडा हो जाए तब हम लेंगे एक ग्राइंडिंग जार और इसमें डालेंगे आधा कप कट की हुई स्ट्रॉबेरी। और इसके बाद जो दूध हमने ठंडा किया था उसे डाल देंगे। तो चलिए इसे थोड़ा सा मिक्सर में चला लेते हैं, जिससे जो स्ट्रॉबेरी है वह अच्छी तरह से ग्राइंड हो जाएगी। और ये देखिए कितना कलरफुल और स्मूथ पेस्ट बना है। तो चलिए अब हम इसे मोल्ड में डालते हैं। तो मैं यहाँ पर कुल्फ़ी मोल्ड में इसे डाल रही हूँ। अगर आपके पास यह नहीं है तो आप छोटी-छोटी जो कटोरियाँ होती है उसमें भी इन्हें रख कर इसे एयर टाइट करके आप फ्रीज़र में रख सकते हैं। और कुल्फ़ी मोल्ड में डालने के बाद एल्यूमिनियम फॉइल लेकर इसे हम इस तरह से रैप करेंगे और इसके ऊपर एक रबर बैंड लगा देंगे जिससे कि यह एयर टाइट हो जाए। तो इसी तरह से मैंने चारों कुल्फ़ी मोल्ड को रख दिया है। और अब एक टूथपिक या फिर नाइफ़ की हेल्प से इस तरह से कट लगाएंगे और इसमें लगाएंगे आइसक्रीम स्टिक। और सभी में आइसक्रीम स्टिक लगाने के बाद हम इन्हें रख देंगे फ्रीज़र में। तो फ्रीज़र में हमें इसे ओवरनाइट रखना है और ओवरनाइट रखने के बाद हम लेंगे एक बाउल जिसमें हम नॉर्मल पानी लेंगे और कुल्फ़ी मोल्ड को फॉइल निकालने के बाद कुछ सेकंड के लिए पानी में इस तरह से चलाएंगे। धीरे से कुल्फ़ी को कुल्फ़ी मोल्ड से अलग करेंगे। ये देखिए कितनी बढ़िया कुल्फ़ी दिख रही है। इसे देखकर तो मुंह में पानी ज़रूर आ गया होगा। तो इसी तरह से हम सभी कुल्फ़ी निकाल लेंगे। और अब आप भी ट्राई कीजिए। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching.